Hello guys, welcome to Bangloo Engineers. MP sub engineer का 10 फरवरी को रिज़ल्ट आया था और उसके 10-12 दिन बाद ही जो है रिवाइज रिज़ल्ट आया था। रिवाइज रिज़ल्ट आने के बाद 7 मार्च को सबसे पहले वाटर रिसोर्सेज डिपार्टमेंट की तरफ से डीवी के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया। उसका डीवी जो है वाटर रिसोर्सेज डिपार्टमेंट का 13 मार्च से 16 मार्च तक हुआ। अब 16 मार्च से लगातार किसी न किसी डिपार्टमेंट्स के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहे हैं। अभी आज की डेट में 17 मई तक ऑलमोस्ट सारे डिपार्टमेंट्स के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ख़त्म हो चुके हैं। इक्का इक्का दुक्का कुछ है जिनको छोड़ के लगभग सारे डिपार्टमेंट के, इवन किसी किसी डिपार्टमेंट के दो दो R E S P H E की जैसे बात करें तो दो दो बार भी जो सेकंड कॉल है वो भी आ चुका है। सो, अगर ज्वाइनिंग की हम बात करें तो रिज़ल्ट की डेट से अभी तक ऑलरेडी तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। अगर हम रिवाइज रिज़ल्ट से भी काउंट करें तो भी आने वाले दो तीन दिनों में तीन महीने हो जाएंगे रिज़ल्ट को। अभी भी ज्वाइनिंग का कोई नामो निशान नहीं है मेजर डिपार्टमेंट्स में। कुछ छोटे मोटे डिपार्टमेंट्स हैं जैसे police housing, oh sorry pollution control board, कुछ नगर निगम और वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड, इन सभी की ज्वाइनिंग हो चुकी है। बट जो कोर डिपार्टमेंट्स हैं जैसे WRD, PHE, RES, PWD, जिनमें कि मैक्सिमम नंबर ऑफ़ सीट है, उनमें अभी तक चारों में से किसी में भी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। और इनके साथ ही कुछ और छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें भी अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। और कहीं से भी ज्वाइनिंग के रिलेटेड कोई भी ऑथेंटिक जानकारी स्टूडेंट्स को प्राप्त नहीं हो रही है। डिपार्टमेंट्स के पास कॉल करने से डिपार्टमेंट का सीधा से ये कहना होता है कि शासन की तरफ से हमें आदेश नहीं आया है। और रही बात शासन की, तो कुछ बच्चे हैं जिन्होंने काफ़ी मेहनत की है, कुछ स्टूडेंट्स ने काफ़ी मेहनत की है जो सेलेक्टेड सब इंजीनियर हैं। WRD, RES और PHE के कुछ लोग थे जिन्होंने काफ़ी चक्कर लगाए हैं भोपाल के। उन्होंने ENC से मिले सारे डिपार्टमेंट्स के, मिनिस्टर्स से भी मिले हैं और PS से और काफ़ी लोगों से मिले हैं। बट रिस्पॉन्स में कुछ भी प्रोडक्टिव नहीं आया है, आउटपुट जो भी है। तो अभी तक किसी भी तरफ से कोई ऑथेंटिक ज्वाइनिंग के बारे में जानकारी नहीं मिल रही है कि हाँ इस तारीख तक आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी या ऐसा कुछ। सारे लोग जो हैं वो टाल रहे हैं कि आठ दस दिन में हो जाएगी ज्वाइनिंग, बट ऐसा ऑफिशियल ऑथेंटिक कोई भी अभी तक इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है। तो इसी के रिगार्डिंग कल सभी सेलेक्टेड सब इंजीनियर्स के द्वारा एक TWITER CAMPAIGN आयोजित किया जा रहा है 18 मई को सुबह 10 बजे से लेकर 1 बजे तक। जो है आपको सभी को उस TWITER CAMPAIGN में भाग लेना है। अभी देखिए बात यह है कि बहुत सारे लोग अभी कहेंगे कि नहीं ये TWITER CAMPAIGN वगैरह से कुछ नहीं होता है।
तो चलिए एक सेकेंड के लिए ये मान लेते हैं कि सही में TWITER कैंपेन से कुछ नहीं होता है। अगर हम TWITER कैंपेन जो स्टूडेंट्स हैं, जो सेलेक्टेड सब इंजीनियर्स हैं, वो TWITER कैंपेन नहीं भी करते हैं तो जैसे चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। कोई जॉब कर रहा है वो अपनी जॉब में लगा हुआ है, कोई घर बैठ के चिल कर रहा है तो वो चिल ही कर रहा है। क्या कोई फ़र्क पड़ने वाला है? नहीं पड़ेगा। बट अगर इस TWITER कैंपेन से एक परसेंट भी फ़र्क पड़ता है तो why shouldn't we fight for that one percent? किसी को घर से बाहर नहीं निकलना है, बस अपने मोबाइल से ट्वीट करना है। और अगर एक परसेंट कुछ कुछ लोगों के नज़र में भी अगर ये मुद्दा आता है तो कहीं ना कहीं ये TWITER कैंपेन सफल ही माना जाएगा। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि नहीं कुछ नहीं होता, तो प्रयास करने से पहले ही हार मान लेना जो है, ऐसी अगर सोच है तो ये आपको कहीं नहीं लेके जाएगी। तो कहने का अर्थ यही है कि आप बस दस बजे से लेकर कल जो है वो जुड़ जाइए इस TWITER कैंपेन में, और ख़ुद के लिए, किसी और के लिए नहीं, खुद के लिए आप ट्वीट करिए। आपको भी पता है अगर आपको ज्वाइनिंग चाहिए, जल्दी से जल्दी चाहिए, इससे बिल्कुल ज्वाइनिंग मिल जाएगी ऐसा नहीं है। हाँ, बट इसमें अगर एक परसेंट भी चेंज लाने में कामयाब होता है सब, तो वो भी फ़ायदा ही है आपका खुद का। ज्वाइनिंग से रिले TWITER कैंपेन से रिलेटेड कुछ पॉइंट है। सबसे पहले ये कि किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं है। जैसे हम लोग रिज़ल्ट से पहले थे कि बस ईएसबी का सब इंजीनियर का एग्ज़ाम दिया है और हम लोग सब साथ में हैं, उसी तरीके से अभी भी हमें एक्ट करना है। कोई पर्टिकुलर डिपार्टमेंट नहीं, सारे डिपार्टमेंट के लोग आइए और इस TWITER कैंपेन में जुड़िए। दूसरी चीज़, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करना है, जितने मैक्सिमम ट्वीट आप कर सकते हैं उस टाइम फ्रेम में आप कीजिए। तीसरी चीज़ ये है कि हैशटैग आपको एक ही यूज़ करना है, hashtag release underscore M P sub engineer underscore joining underscore letter. सारे कैपिटल में ये आप कॉपी कर लीजिए। ये सारा मैटर कंटेंट जो भी है, टैग्स वगैरह किस किस को करना है आपको, ये सारा जो है मेरे Telegram चैनल में अवेलेबल है, तो आप वहाँ से जाके कॉपी पेस्ट वगैरह कर सकते हैं और शायद आपके ग्रुप्स में भी ये पहुँच चुका होगा, तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। चौथी चीज़ ये है कि हैशटैग भले ही आप इससे ज़्यादा भी हैशटैग यूज़ करें, बट ये हैशटैग आपको यूज़ करना ही है। इस हैशटैग, एक ही हैशटैग यूज़ करेंगे तो ही हम बल्क में उसको ट्वीट काउंट करवा पाएँगे। पांचवी चीज़ ये है कि टैग किसको करना है, तो टैग जो है मैंने अपने Telegram चैनल में भी बता रखा है। और उसके अलावा जो है आप अपने विभाग के मंत्रियों को, पीएस को, अगर आप किसी पॉलिटिकल लीडर को जानते हैं और अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के पॉलिटिकल लीडर है उनको भी टैग कर सकते हैं। मैक्सिमम आप टैग कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट ये चीज़ है कि सीएम और अपने जो डिपार्टमेंट है उनके मिनिस्टर को टैग करना मस्ट है। उसके बाद अगली चीज़ जो है वही है कि दस बजे से आपको स्टार्ट करना है। अगर आपको टाइम नहीं है दस बजे से तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप शेड्यूल करके रखिए ट्वीट्स को, बना के रखिए ट्वीट्स को शेड्यूल करके रखिए दस बजे के लिए। तो दस बजे, सवा दस बजे ऐसे आप ट्वीट्स आपके हो जाएँगे अगर आप बिज़ी रहता है दस बजे तो। अगला पॉइंट ये है आपको Twitter चलाना नहीं आ रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप यूट्यूब में जाइए, आपका स्किल डेवलपमेंट ही होगा कहीं ना कहीं एक तरीके से। और नेक्स्ट एक और चीज़ है कि सेम सेम ट्वीट आप कर सेम सेम ट्वीट मत कीजिएगा बहुत सारे, वो स्पैम की कैटेगरी में आ जाएगा। ट्वीट कीजिए, उसमें थोड़े बहुत चेंजेस कर दीजिए। आप कॉमा भी एक एक्स्ट्रा लगा देंगे तो वो अलग ट्वीट हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा चेंज कर दीजिए, कॉपी पेस्ट करिए Twitter का मटीरियल दूसरे ट्वीट से कॉपी पेस्ट कर दिए, री रीट्वीट भी करते जाइए साथ में, और अपने खुद के ट्वीट भी जो है करते जाइए। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए लोगों तक और इस Twitter कैंपेन को सफल बनाने में मदद कीजिए। ये आपके लिए ही है, किसी और के लिए नहीं है। और नेगेटिव लोग भी बहुत आएंगे बीच में, तो देखिए कोई ना कोई कुछ ना कुछ बोलेगा, टोकेगा आपको, तो कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम ही है कहना, आप भटकिए मत। आपको लगता है कि हाँ Twitter कैंपेन करने से एक परसेंट भी चेंज हो रहा है तो आप बिल्कुल इसमें पार्टिसिपेट कीजिए। Thank you.